हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं प्रदीप और आज एक नए वीडियो के साथ फिर लेकर के आ गए हैं SWETON 18 PT 2000 वाट का सबवूफर speaker लेकर के। और इस speaker के बारे में आगे हम इस वीडियो में बताएंगे फ्रेंड्स, इस speaker का क्या price होगा और इसका क्या स्पेसिफिकेशन होगा और कौन सा कैबिनेट में आप डाल के इसे चला सकते हैं और कौन सा AMPLIFIER लगेगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो इधर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस speaker का यहाँ आपको स्वेटन का इसमें ब्रांडिंग देखने के लिए मिलेगा और इस कोलकाता इसका मैन्युफैक्चर है, देख सकते हैं। और पीटी सीरीज का यह speaker होता है और 18 PT 2000 सब यहाँ आपको लिखा हुआ मैं देखने के लिए मिलेगा इस speaker के ऊपर में। और साइड में आप देख सकते हैं 8 ओम्स का इसमें और 2000 ई एस पावर का speaker है। और इस speaker का ऊपर में आप देख सकते हैं छोटा-छोटा आपको होल्स देखने के लिए मिलेगा। जब ये speaker बजेगा तो उस समय जब गर्म होगा तो उसका एयर बाहर निकलने के लिए, और बीच में आपको एक जाली देखने के लिए मिलेगा इस speaker में। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको speaker का इसमें मैग्नेट दिखा देते हैं, देख सकते हैं। इस speaker में टोटल 4 पीस मैग्नेट का यूज किया गया है और 4 कट मैग्नेट इसमें लगा हुआ है, देख सकते हैं। और इस speaker का देख सकते हैं इसका चेचिस जो कि काफ़ी इसमें हेवी क्वालिटी का यूज किया गया है और काफ़ी वेट है यह speaker. आगे हम बताएंगे फ्रेंड्स, फिलहाल अभी देख लीजिए इस speaker का टर्मिनल देख सकते हैं प्लस और माइनस के लिए, जिसमें आप वायर इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। और लीड वायर देख सकते हैं जो कि आपको इसमें पूरा सील्ड कवर आपको मिलेगा देखने के लिए और यह जंप में कटेगा नहीं फ्रेंड्स, देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, देख सकते हैं speaker का बनावट कुछ इस प्रकार से आपको देखने के लिए मिलेगा और इसका पर्दा देखने के लिए मिलेगा जो कि काफ़ी हेवी क्वालिटी का यूज किया है स्वेटन कंपनी ने, देख सकते हैं। और इसमें जो लकीर दिया गया है देख सकते हैं, इसमें आपको काफ़ी तगड़ा वाला पंच देखने के लिए मिलेगा। और इस speaker का बीच में आपको डस्ट कैप मशीन शील्ड देखने के लिए मिलेगा और 6 इंची का वॉइस कॉइल इन आउट में आपको देखने के लिए मिलेगा फ्रेंड्स, देख सकते हैं। और इसमें 3 लेयर का दिया गया है जिसमें आपको सब ऊपर जंप करेगा ज़्यादा और साइड में होल्स दिया है नट कसने के लिए इस speaker में। और इधर आप देख सकते हैं इस speaker का देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसका स्पाइडर जो कि काफ़ी हेवी क्वालिटी का यूज किया गया है, देख सकते हैं। और इधर आप देख सकते हैं इसका ग्राफिक फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स देखिए फ्रेंड्स, इम्पिडेंस।
इसका स्पेसिफिकेशन देख लीजिए फ्रेंड्स, देख सकते हैं नॉमिनल डायमीटर आपको चार सौ चौंसठ एम एम का आपको देखने के लिए मिलेगा और नॉमिनल इम्पीडेंस है आपको एट ओम्स। और इधर आप देख सकते हैं इसका 2000 ई एस पावर का speaker है और प्रोग्राम पावर आपको 4000 वाट देखने के लिए मिलेगा इसमें। और सेंसिटिविटी आपको चौरानवे डी बी आपको देखने के लिए मिलेगा इसका। और फ्रिक्वेंसी रेंज आप देख सकते हैं यहाँ दिया गया है। इसमें आपको छः इंची का वॉइस कॉइल आपको देखने के लिए मिलेगा इन आउट में। और इधर आप देख सकते हैं इस speaker का वेट अड़तालीस के जी पूरा फिटिंग में आता है फ्रेंड्स, देख सकते हैं जो कि काफ़ी वेट है। और इस speaker को चलाने के लिए हमने इसे जायफर लैब्स का जेड एट एम्पलीफायर लिया है, देख सकते हैं एक चैनल में 4000 वाट और दूसरा चैनल में 4000 वाट का लोड आप फोर ओम्स में इसे चला सकते हैं। काफ़ी अच्छा पंच आपको देखने के लिए मिलेगा। थोड़ा महंगा होता है इस यह एम्पलीफायर, अदरवाइज आप दूसरा एम्पलीफायर भी यूज कर सकते हैं अपने अनुसार से और डुअल बेस में भी आप इसे चला सकते हैं। और इस speaker का आपको अप्रोक्स price मार्केट में इक्कीस हज़ार से पच्चीस हज़ार के बीच में आपको देखने के लिए मिलेगा। और यह वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स। मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, नमस्कार।